CTET एग्जामिनेशन में सिंटेक्स ऑफ आर्टिकल का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें इसके रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जनरली इस टॉपिक में बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं इसके रिलेटेड जो भी एक्सरसाइज आती है। तो आज हम लोग इसी टॉपिक में बात करेंगे और आर्टिकल के विषय में वो चीज़ें क्लियर करेंगे जो अक्सर करके क्वेश्चन में कंफ्यूज करता है। बेसिक आर्टिकल जो होते हैं वो आर्टिकल दो तरह के होते हैं, इसको बिल्कुल अच्छे से याद कर लीजिए। ज़्यादातर लोग ये कंफ्यूज रहते हैं आर्टिकल तीन हैं, तो ए, उसके अलावा एन और एक द, ये तीन आर्टिकल जो हम लोग देखते हैं तो ध्यान से समझ लीजिए कि इसको हम तीन आर्टिकल काउंट नहीं करते, इसको दो आर्टिकल काउंट करते हैं, जिसमें ए और एन ये दोनों ही यहाँ पर इनडेफिनिट आर्टिकल कहलाते हैं, यानी कि ये डेफिनेट नहीं हैं, इनडेफिनिट हैं। और जो द है यह एक डेफिनेट आर्टिकल है, ये निश्चित होता है कि किसी के साथ हमें लगाना है। तो बेसिक ये चीज़ है, इसको बहुत अच्छे से समझ लें क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जामिनेशन में इसी तरह पूछा जाता है कि which is the definite article और नॉट, या कोई एक ऑप्शन आपको दे दिया जाए, पूछ लिया जाता है which of the following is not a definite article. तो आपको ये अगर सेक्शन मालूम होगा कौन सा आर्टिकल डेफिनेट है कौन सा आर्टिकल इनडेफिनेट है, तो आप इस चीज़ को क्लियर कर पाएंगे। तो याद कर लें कि द डेफिनेट आर्टिकल है और ए और एन जो है इनडेफिनेट आर्टिकल है। चलिए अब इसकी हिंदी समझ लेते हैं एग्जैक्टली हम ए और एन को हिंदी में क्या कहते हैं। ए और एन का अर्थ होता है हिंदी में एक। ये गिनती के तौर पे प्रयोग किया जाता है, यानी जब चीज़ों में हमें बताना होता है कि हम उसकी एक संख्या को चुन रहे हैं उनमें से एक, तो अ और एन कहलाता है। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखें कि ये काउंटिंग की सीरीज़ नहीं बनाता है, यानी आपको एक के बाद दो तीन चार पाँच वाला जो एक सीरीज़ देखते हैं इस तरह से नहीं आता। ये केवल हमें ये बताता है कि इनमें से कोई एक, मगर उसका क्रम नहीं बताता है कि क्रम इसके बाद कौन आ रहा है, बा-, इसके बाद कौन आएगा, मतलब एक सीक्वेंस नहीं बनाएगा, केवल ये बताएगा कि इनमें से कोई एक चुना जाने वाला है। जैसे अगर मैं ये बोलूँ आई हैव अ मोबाइल, तो मेरे पास एक मोबाइल है। अब इसका मतलब ये नहीं कि मेरे पास दूसरा भी है पीछे और तीसरा भी है, कोई सीरीज़ नहीं है मेरे पास, मेरे पास सिर्फ एक ही ले दे के कुल मोबाइल है जिसको मैंने कहा I have a mobile phone. तो इस तरह से हमें एक काउंटिंग के बारे में बताता है, सिलेक्शन बताता है, जिसे हम लोग आर्टिकल बोलते हैं यहाँ पर। फिर एन, एन का भी बिल्कुल वही अर्थ होता है, कोई इसमें अलग अर्थ नहीं है, बस यहाँ पर इसका प्रयोग थोड़ा सा अलग होगा जो हम लोग आगे भी देखेंगे। इसके अलावा आप द की बात करें, द किसी चीज़ को विशेष बनाने के तौर पे प्रयोग किया जाता है, इसका कोई शाब्दिक अर्थ नहीं है, लेकिन इसको जब भी किसी भी नेम के आगे, किसी भी नाउन के पहले जब लगाया जाता है तो यह उस नाउन को विशेष बना देता है। इस तरह से विशेष कि उसके अंदर कोई एक क्षेत्रीय विशेषता होती है, कोई उसके अंदर इंटरनल विशेषता हो सकती है, कोई एक्सटर्नल हो सकती है, या हो सकता है कि virtually just like the abstract कोई एक उसके अंदर क्वालिटी हो सकती है। तो ये विशेषताओं के तौर पे जब हम किसी चीज़ को मुख्यतः फोर्स करके, फोकस करके उस चीज़ का नाम लेते हैं, उसके बारे में बताते हैं, तो द लगाना वहाँ पे कंपलसरी हो जाता है।
तो इस तरह से हमने समझा कि यहाँ पर आर्टिकल दो तरह के हैं, एक डेफिनेट आर्टिकल और दूसरा इंडेफिनेट आर्टिकल। अब डेफिनेट आर्टिकल के विषय में सबसे पहले समझते हैं, क्लियर करते हैं कि डेफिनेट आर्टिकल एग्जैक्टली कहाँ पर हमें यूज़ करना है, कौन-कौन से ऐसे सेक्शन होंगे जहाँ पर इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो द का प्रयोग जनरली अब स्टेप बाय स्टेप सारे रूल्स को याद करेंगे कि जनरली सबसे पहला रूल याद करेंगे कि खास व्यक्ति या कोई वस्तु या किसी ऐसी चीज़ का उल्लेख कर रहे हो, कोई चीज़ के बारे में जानकारी दे रहे हो जो थोड़ा सा विशेष हो। जैसे अगर हमने कहा कि the pen you gave me was costly, यहाँ चीज़ों को बहुत अच्छे समझिएगा क्योंकि जनरली यही चीज़ें सबको कंफ्यूज करती हैं। जैसे मैंने कहा the pen you gave me, वो पेन जो तुमने मुझे दिया था, वॉज कॉस्टली, वह बहुत महंगा था। अब पेन को विशेष बताने के लिए उसके पहले द लगा दिया। अब इसको यहाँ पर दो तरह से समझिए। सबसे पहला कि हमने पेन को विशेष बताने के लिए द लगा दिया तो हमने बोला द पेन, यानी वही पेन जो तुमने दिया था। दूसरा, इस तरह से समझिए कि हम जब द लगाते हैं तो इसका मतलब ये होता है उस वस्तु या उस नाउन के विषय में हम पहले भी बात कर चुके हैं या जानते हैं। सपोज करिए ये सेंटेंस सामने जो दिया हुआ है कि the pen you gave me was costly, तो इसका मतलब क्या है कि पेन किसी ने मुझे जब दिया होगा तो उसे भी पता होगा ना उसने कौन सा पेन दिया है, और मुझे भी पता है कौन सा पेन दिया है। हम उसी पेन के बारे में दोबारा से बात कर रहे हैं और दोबारा से जब बात करते हैं तब आर्टिकल द का यूज़ किया जाता है उसी वस्तु के बारे में जब हम कहते हैं। तो द पेन यू गेव, जो पेन तुमने दिया था, वॉज कॉस्टली, वो बहुत महंगा था। इस तरह से इसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। The same thing, same concept पर सेकेंड सेंटेंस भी है, the boy you see is my brother. वो लड़का, द बॉय मतलब वो लड़का जो तुमने देखा, यानी विशेष उसको बताया जा रहा, विशेष तौर पे वही लड़का जो तुमने देखा और किसी की बात नहीं की जा रही, इसलिए यहाँ पर द आर्टिकल इस बात पे फोर्स कर रहा है और चीज़ों को एकदम क्लियरफाई करने का यहाँ पे कोशिश किया गया है। तो जब यहाँ पे हम ये फोर्स करके इस बात को कहेंगे कि द बॉय यू सी, जिस लड़के को तुमने देखा, इज़ माय ब्रदर, वो मेरा भाई है, तो इस तरह से यहाँ पे फोर्स करके जब किसी बात को हम कहते हैं तो द कहते हैं। अगर मान लीजिए यहाँ पे हम ये कहना चाहें कि अ बॉय यू सी, एक लड़का तुमने देखा, तो एक लड़का तुमने देखा वो मेरा भाई है, ये सेंटेंस कुछ अटपटा सा होगा जिसे हमें ग्रामेटिकली करेक्ट करने की ज़रूरत होगी। साहित्य के तौर पे हमें वाक्य को सही लिखना होता है, तो वहाँ पर अगर हम ये कहते हैं एक लड़का जो तुमने देखा, तो एक लड़का कुछ अर्थ नहीं निकल रहा। हम हिंदी में भी बोलेंगे तो यही कहेंगे जो लड़का तुमने देखा वो मेरा भाई है, इस तरह से बोलेंगे। हम ये नहीं बोलेंगे कि एक लड़का तुमने देखा वो मेरा भाई है। इस तरह से चीज़ें जो है साहित्यिक तौर पे बिगड़ जाएंगी, इसलिए यहाँ पर इस सेंटेंस को द लगाकर ही करेक्शन किया जाएगा, अ लगा के नहीं। तो बिल्कुल वही है कि इंग्लिश में भी जो literature होता है उसके बेस पर ही हमें चलना है Grammar के रूल के अकॉर्डिंग। और Grammar का रूल कह-, कहता है कि जब भी हम पीछे किसी चीज़ की बात कर चुके हों और दोबारा जब हम उसी वस्तु या उसी व्यक्ति के विषय में बात कर रहे होंगे तो द आर्टिकल का यूज़ वहाँ किया जाता है।
नेक्स्ट सेंटेंस भी इसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है, the girl you see is daughter, जिस लड़की को तुमने देखा वह पुत्री है। इसी तरह से द बुक यू वांट, जो किताब तुम चाहते हो, इज़ आउट ऑफ प्रिंट, वह अभी छपी नहीं है, यानी ख़त्म हो चुकी है छपाई से। इस तरह से सेंटेंसेस में सारे में द लगाकर इस चीज़ को क्लियर किया गया है कि हम इन सभी वस्तुओं को, इन सभी जितने भी नाउन यहाँ पे दिए हैं, प्रोनाउन दिए हैं, उन सबको विशेष बनाने के लिए द का प्रयोग कर रहे हैं। दूसरा कॉन्सेप्ट या दूसरा रूल चलिए अब समझते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही ईजी है चीज़ों को इसमें समझना और याद करना। जैसे जब हम किसी ऐसे जगह के बारे में बात करते हैं, कोई ऐसा मॉन्यूमेंट्स जो ऐतिहासिक स्थल हो या कोई ऐसी प्राकृतिक स्थल जो एक प्राकृतिक रूप से जन्म लिया हो या प्राकृतिक रूप से बना हुआ हो, जब उनका हम नाम लेते हैं, ख़ास तौर पे वो पूरी पृथ्वी पर या पूरे ब्रह्मांड में या पूरी जगह पर एक ही हो, उसका कोई दूसरा पीस ना मौजूद हो, तब हम उसके नाम के पहले द का प्रयोग करते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे द गंगा, अगर हम गंगा नदी का नाम लेते हैं तो गंगा नदा विश्व, गंगा नदी जो है गंगा के नाम से विश्व में एक ही है, इसके नाम की दो नदियाँ नहीं हैं। या यूँ कह लीजिए कि ये नदी विश्व में दो जगह नहीं बहती है, केवल एक ही जगह बहती है, जो एक ही पीस में एक ही जगह मौजूद है, केवल भारत में। इसलिए इसके नाम को विशेष बनाने के लिए इसके पहले द का प्रयोग किया जाता है। इसी तरह से द जमुना, यहाँ पर भी यही कॉन्सेप्ट है जो द गंगा के ऊपर कॉन्सेप्ट लग रहा है। सेम थिंग द ताजमहल, अब पूरे विश्व में यह ताजमहल नाम का जो एक बिल्डिंग है, मॉन्यूमेंट्स, दूसरा इसका पीस नहीं मौजूद है, इसलिए इस ताजमहल के नाम के पहले द लगाया गया जो विशेष तौर पे इसको विशेष बना रहा है। इसी तरह से द रेड फोर्ट यानी लाल किला, उसका भी कोई दूसरी कृति मौजूद नहीं है, यह एक मैन मेड थिंग है जो मॉन्यूमेंट के तौर पे, ऐतिहासिक धरोहर या स्थल के तौर पे जाना जाता है। इसके पहले भी हम द लगाएंगे तो इसलिए इसको विशेष बना देंगे। जब आपको सेंटेंस में ये एग्जाम में दिया जाएगा तो मोस्टली क्या होता है कि आपके पास क्वेश्चन रहता है, फिर नीचे आपको कुछ आर्टिकल्स दिए जाते हैं और पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा आर्टिकल इसके पहले लगना कंपलसरी है, ज़रूरी है। अब एग्जाम्पल के तौर पे आप समझिए कि आप यहाँ पे लिख रहे हैं द गंगा, वहाँ एग्जाम में लिखा हुआ आ गंगा, तो अ गंगा अगर लिखा है उसमें आपको करेक्शन करने के लिए बोल दिया है तो आप अ की जगह पे क्या करोगे, एन लगाओगे या द लगाओगे या कोई आर्टिकल का यूज़ नहीं करेंगे। तो इस तरह से चीज़ें पूछी जाएंगी। तो बिल्कुल कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लीजिए कि अ गंगा पूरी तरह से गलत है, क्योंकि अ गंगा इस बात को शो कर रहा है कि गंगा नाम की नदियाँ कई हैं, उनमें से हम एक गंगा की बात कर रहे हैं। एन इसी का दूसरा रूप है जो किसी आर्टिकल से शुरू होने वाले वर्ब, वर्ड के पहले लगता है, तो एन और आ तो बिल्कुल भी नहीं लगेगा। फिर बात करते हैं नो आर्टिकल सिस्टम की, तो नो आर्टिकल की कंडीशन तब बनती है जब कोई ऐसा नाम वहाँ दिया हो जो विशेष तौर पे विशेष नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट भी काम नहीं करेगा। और अंतिम बचता है द, तो ये आर्टिकल यहाँ पे पूरी तरह से फिट होगा क्योंकि पृथ्वी पर एक ही गंगा नदी है इसलिए। तो इस तरह से क्वेश्चंस आएंगे जिन्हें आपको यहाँ पर रेक्टिफाई करना है, करेक्शन करना है। देन ऐसे ही द इंडियन ओशियन, इसके पहले भी द लगा है, तो पूरी पृथ्वी पर इंडियन ओशियन सिर्फ एक ही जगह मौजूद है, इसलिए इसका कोई दूसरा पीस ना होने की वजह से इसे विशेष बनाने के लिए द लिखते हैं। द पर्शियन गल्फ, इसी तरह से पर्शियन गल्फ जो खाड़ी है पर्शियन की, इसके पहले भी द लगाया जाता है। अरेबियन सी और इसके पहले भी द लगाया जाता है, क्योंकि ये सब पूरे विश्व में सिर्फ एक ही है, एक ही जगह पर मौजूद है, इसका कोई दूसरा पीस नहीं है। द हिमालयाज़ यह पूरी एक माउंटेन रेंज है, पर्वत श्रेणी जिसे कहा जाता है, तो यहाँ पर भी इसके पहले द लगाया गया है, जो इसे विशेष बनाने के लिए इसको प्रयोग करते हैं। अगर हम इन सब आर्टिकल की जगह पर अ का प्रयोग करेंगे और या फिर एन का प्रयोग उसकी जगह करेंगे तो यह पूरी तरह से गलत होगा। दूसरा, अगर हम कोई आर्टिकल यूज़ नहीं करेंगे तब भी ये गलत होगा। कुछ ऐसे क्लॉज होते हैं जहां पर यह कंडीशन बनती है कि हम बिना आर्टिकल उसे लिख सकते हैं, बट क्या कंडीशन बनती है उसे हम लोग आगे क्वेश्चन में समझ, समझते हुए चलेंगे। अभी आगे जब ऐसे क्वेश्चन आएंगे क्या उसका कॉन्सेप्ट होता है उसको मैं बिल्कुल क्लियर करूंगा, लेकिन अभी के लिए आप ये समझ लें कि इन सभी के पहले हमें द आर्टिकल का ही यूज़ करना है, ए और एन का आर्टिकल यूज़ नहीं करना है। तो ये सभी वो वर्ड्स हैं जिनके पहले डेफिनेट आर्टिकल का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ समझते हैं कि कोई भी पर्वत श्रेणी है जो माउंटेन रेंज जिसे कहते हैं, उनके नाम के पहले भी द का प्रयोग जो जनरली होता है। तो अब यहाँ पे थोड़ा सा समझ लीजिए कि जो माउंटेन रेंज है उनमें से कोई अगर एक पार्ट है, कोई एक पार्ट, तो उसके नाम के पहले द का प्रयोग आपको नहीं करना है। जैसे अगर माउंट एवरेस्ट लिखा हुआ है तो द माउंट एवरेस्ट नहीं बोलेंगे, भले ये दुनिया में एक है लेकिन ये किसी एक माउंट एवरेस्ट किसी एक पर्वत श्रेणी का हिस्सा है पहले से ही, इसलिए यहाँ पे द अलग से नहीं लगाएंगे। माउंट एवरेस्ट को द माउंट एवरेस्ट ना लिख के बल्कि इसे माउंट एवरेस्ट लिखना ज़्यादा ठीक होगा। इसी तरह से माउंट आबू, इसमें इस पे पहले भी अगर हम लोग द का यूज़ करते हैं तो ये गलत हो जाएगा, इसको माउंट आबू लिखना ठीक है। कारण इसके पीछे क्या है? कारण इसके पीछे ये कि हिमालय के रेंज के अंदर दोनों आते हैं, इस वजह से यहाँ पर दोनों के पहले जब द हिमालयाज ऑलरेडी लिखा गया है तो इन दोनों के इंटरनल पार्ट के पहले द नहीं लगाया जाएगा। तो बेसिक, बेसिक कॉन्सेप्ट इसका ये है जहाँ पर दोनों में हमें द रिमूव कर देना इस जगह पे। अब आर्टिकल ये यूज़ करने के लिए एग्जामिनेशन में अगर आता है तो आप वहाँ पे समझ जाएं कि जो कॉन्सेप्ट यहाँ पर है कि द हिमालय के अंदर आते हैं दोनों पार्ट, इसलिए इनके पहले द का यूज़ नहीं करना है। नेक्स्ट वन, बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल कि जब भी कोई सिंगुलर नंबर होता है, कॉमन नाउन, या फिर वो किसी पूरे के पूरे ग्रुप के बारे में बता रहा हो तो उसके पहले द का प्रयोग किया जाता है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन। अगर हमें कोई ऐसा वर्ड दिया गया, सपोज करिए कैट लिखा गया, कैट से अगर हम केवल बोलते हैं कैट तो इसका मतलब केवल होता है बिल्ली, लेकिन हो सकता है कि एक बिल्ली, दो बिल्ली, तीन बिल्ली की बात कर रहे हैं। अगर हम इस वर्ड को बोलेंगे अ कैट तो इसका मतलब हो जाता है एक बिल्ली। तो बिल्ली प्रजाति से एक जंतु की अगर हम बात करें तो वहाँ पे अ कैट बोल सकते हैं, तो इसका मतलब एक बिल्ली। लेकिन जब हम यहाँ पर अगर द लगा देंगे और बोलेंगे द कैट, तो इसका मतलब ये हो गया कि पूरी पृथ्वी पर इस प्रजाति की जितनी भी बिल्लियाँ हैं या इस श्रेणी से संबंधित जितनी भी जंतु हैं वो सभी की हम बात कर रहे हैं, जिसको हम द और उसके बाद उस उनका नाम प्रयोग कर रहे हैं, तो यहाँ पर उसके पूरी प्रजाति का यूज होता है इस तरह से।